आज हम जो आर्वी के पत्ते हैं इसका बैशन बनाना बता रहा है इसके वह बहुत अच्छे बनते हैं और यह सबजे जो राथी क्थे बहुत टेस्टी बनती बैसन, इसमें थोड़ी सी लगे कि हल्दी, आदा चलमच हल्दी, बघार के लिए जीरा, एक पेंच हींग, अजवाइन, मिर्ची, विसा धनिया, गरम मसाला और नमक, सबसे पहले हम बैसन को लेंगे, बैसन को एक बॉल उसमें गालगा, पार्ट में आएंगे, इसका हम पेस् थोड़ी पहले हल्दी, डाली है, एक पिंच हींग, थोड़ी अजवाइन, श्वाद के लिए नमक, इस अंदास से अपने को डालना है, यह चार से पांच लोग के लिए खाने के लिए बहुत ही बढ़िया है, यह सो ग्राम के लिए अपने को एक बाउल बैसन और उसमें, म मिर्ची काफी है, थोड़ा सा गरम मसाला, जीरा, इन सब को लेका है, इसको मिला लहीं अच्छे से, इसमें फिर हम थोड़ा तेल डाले है, छोटी दो चमाज तेल डाला है, तेल से थोड़ा सा खस्ता पन रहता है, इसमें ज्यादा है, ज्यादा थाहितनी होता है, ज्याद पिर हमें इसे भजी के बैसन के समाने से हम पानी डाल का एक की दिशा में गुल गुल हाट लगाते हुए इतना ऐसा पतला रखेंगे इसे हम कि हम पत्तो पर आसानी से इनको चड़ा सकें लेप लगा सकें पत्तु पर करेंगे इसे बजी का फूल बनाते हैं कोई इसमें गुठली नारा बिलकुश इसलिए एक दम भारिक हाथ से ही में ज्यादा तरहाथ से ही काम करती हूं अपने इसे आसानी से सब बुल जाता है इसे बेशन को अभी थोड़ा और पतला करेंगे जो इसके पर लग जाए अब अपना ये बेशन तैयार है ये बेशन इस तरह का होना चाहिए ताकि पत्ते पर अचानी से इसको लगा सकें यह इस तरह से पत्त्त पर अब भाप में पकाते हैं या तो आप इसको कडाये में या तवेली में बड़ी पाई रखके चलनी रखके उस पर अब ढ़ग दें दो-दो भी पत्ते रख सकते अपन बराबर के हैं तो प्यूंकि ज्यादा है तो आपन दो पत्ते भी रख सकते हैं थोड़ा रोल बनेगा यह इसको इस तहाँ से हम रूल कर लेंगे यह अभी हमारा एक रूल तयार है ऐसे हम पूरे रूल तयार कर लेंगे फिर तयार करके इसको हम भाब यह अभी हमने बैसन लगा करके इसके रूल बनाकर रख लिए हैं यह करीब 12 तेरा पत्ते हैं जो अब हम क्या करेंगे इसको बाप में पकाने के लिए दो विदिया या तो आप फुकार में बगा सिटी लगा करके इसको रख सकते हैं या फिर कड़ाई में पानी रखें और चल्ली रखा और इसमें हम इसको जमा देंगे हैं चल्ली में थोड़ा सा तेल लगाया हुआ है ताकि यह चिपके ने अब फिर हमें से ऐसे चल्ली में पास-पास जमा देंगे अब इसको हम 10-15 में जब देखेंगे चाकू के नोख से कि इसमें कट रहा है एकदम से यह तो समझ लो कि यह हमारा सब्जा आए इसको हम धग देंगे उपर से दस मता कम से कम पकाना ने ज़िए पंग जाने के बार में हम इस काटके बगार लगाएंगे कि अब भी ज dealers कोता सुम भी में के स्टेभं ने मिष्टा पट्राइब दर प्लेट करेंगे तो जोलन लागोशा ने इस फोटला च्रश्च आइशी चाकू यह सब्लात र्क ना वर किसे हम रगत प्रट कर जाने के बाद पूरा पिर इसे काट के वापस बगार लगाएंगे यह हमारे बत्ते अब बाल के जिस्ट थंडे कर लिये हैं अब हमेने बारीक बारी काट लेंगे अब हम इसको पहले थोड़ा से दीफ्राई करके बताती हमें आपको किने हम दीफ्राई भी कर सकते हैं तो यह में कडाई में तेल गरम रखा हुआ है तेल गरम हुए हमारा इसको जाल देंगे अजने तो आप इसको बखार भी जगा सकते हैं कुबला हुआ है यह जी प्राइब करनें से इसका पैस सालग लगता है यह बहुत बढ़िया ही कलार आया है इसको बात समय एक बात का जरूर जहान लगना चाहिए अगर थोड़ा भी कच्छा रहता है तो इसके गले के अंदर खुझली होने लग जाती है इसको अच्छे तरह से पकना बहुत जरूरी है जो अपन भाब देते हैं न इसको पते को पकना बहुत ही जरूरी है यह हमारे दी फ्राइ हो गया है इसे हम नास्तर में भी यूज कर सकते हैं और सब्जी के लिए प्राइब प्राइन के लिए पेल जरांग किया है और हमारे जो पॉबाल से कटे हुए इससे में को डाला यह हम उपड़ से ओर में कागड़ा दानें तोड़ी हल्ली यह थनिया प्राइब मेश पाउडर अंदर हमने बैसले मसाला डाला था लेकिन इसके उपजी हमसार दाने हो और नमक थोड़ा सा चुट्की भर कर मसाला यह बखार कर हमने इसकी सब दिरनाने के लिए त्यार किया इसको बैसा आतमे इसकी के बजिये बनाते हैं वह बड़े टैपी लगते हैं तो इसका हिए अग्याओ अग्याओ